Hello friends, आज हम Adopt Page Maker में Further Tool सिखेंगे, सबसे पहले फाइल पे क्लिक कीजिए, New पे क्लिक कीजिए, एक फोस्टाइल सेलेक्ट करके पेज लीजिए, आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको ब्लाइंक पेज मिला है, तुल बॉक्स में Line Tool पे क्लिक करके आप Line Draw कीजिए, आप देख सक Line, यानि कि यहाँ पे हमें Straight Line मिलती है, आप देख सकते हो, हमने यहाँ पे Line Draw की है, Slate Straight आ रही है, अगर हमें Line को Move करना है, तो तुल बॉक्स में Arrow Tool लेके आप उसको Move कर सकते हो, from one place to another place, आप देख सकते हो, Line Move होई है, Next हमारा Option है Crop, जिसके लिए हमें सबसे पहले जाना रह आएगा File menu में, File पे Click किजिए, Place पे Click किजिए, यहाँ पर आप देख सकते हो, different images दी हुई है, आपको जो image क्रॉप के लिए यूज करना है, आप image select करिए, उपन दीजिए, Yes करके, माउस का Left arrow प्रेस करके आप उसको drag करिए, आप देख सकते हो, image आगई है, आपके सामने, अ जहां से आपको image क्रॉप करना है, वहां से cursor price करके आप क्रॉप करिए, आप देख सकते हो, image क्रॉप हो गई है, और arrow tool का यूज करके, आप image की size चेंज करोगे, तो आप देख सकोगे, आपकी image क्रॉप हुई है, अगर आपको unc्रॉप करना है, तो image की copy लीजिए, अगीन जहां से अपने crop start किया था, वहां से uncrop start करिए, अब देख सकते हो, यहां पर uncrop होगी image, thank you